मित्रों नमस्कार, आपका स्वागत है सांख्य दर्शन के इस प्रथम कड़ी में। आज हम चर्चा करने वाले हैं सांख्य दर्शन के बारे में। सांख्य दर्शन महर्षि कपिल द्वारा रचित एक महत्वपूर्ण दर्शन शास्त्र है, जिसमें सृष्टि की उत्पत्ति, कैवल्य और मोक्ष की प्राप्ति, इन सारे विषयों पे विशद चर्चा किया गया है। क्योंकि हमारा विषय सांख्य दर्शन और सांख्य दर्शन का तत्व मीमांसा है। इसमें जो 25 तत्व दिए गए हैं, 25 तत्वों का क्रमशः स्टेप बाय स्टेप हम लोग चर्चा करेंगे। इसमें प्रकृति, पुरुष और इससे उत्पन्न होने वाली Mahat बुद्धि जिसे कहते हैं, और बुद्धि की पश्चात जो अहंकार, तीन अहंकार जो है सात्विक, राजसिक और तामसिक, इन तीनों अहंकार के बारे में इस कड़ी में हम लोग स्पष्ट एक एक करके उसमें चर्चा करेंगे। प्रकाश डालने का प्रयास मैं करूंगा इसमें पीपीटी के माध्यम से। और इसके पूरी के पूरी जो सांख्य कारिका, जो भाष्य जो दिया गया, इस पे जो लिखी गई है, कारिका लिखी गई है श्री ईश्वर कृष्ण द्वारा, उसके हम संदर्भ में चर्चा करेंगे। और जो तत्व है, तीन जो Trigun कहा गया है, इन गुणों के बारे में एक एक गुण के जो गुणधर्म है, क्या क्या गुण है, ये हमारे जीवन में किस प्रकार हमें गति प्रदान करते हैं और किस प्रकार अवरोध उत्पन्न करता है, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा इसी कड़ी में हम लोग करेंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं सांख्य योग के इस क्रम को, कड़ी को स्टेप बाय स्टेप।
आज की इस कक्षा में आपका स्वागत, अभिनंदन है। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं सांख्य दर्शन अकॉर्डिंग टू Mahat एवं Trigun. सांख्य अकॉर्डिंग Mahat और Trigun के बारे में हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। इसमें जो बात कही गई है अकॉर्डिंग सांख्य, सांख्य दर्शन एक्चुअली योग का ही कहा जाता है इसको। योग का जो सैद्धांतिक ग्रंथ है जिसमें सिद्धांतों के बारे में चर्चा किया गया है। योग के सारे सिद्धांत इसी सांख्य दर्शन में वर्णित है और योग और अन्य दर्शन को सैद्धांतिक की अपेक्षा उसे व्यवहारिक अर्थात योग दर्शन, हठ योग, अन्य ग्रंथ जो है उसके योग के व्यवहारिक पक्षों के रूप में माना गया है। तो हम लोग चर्चा करने वाले हैं Mahat और Trigun. मेन टॉपिक सब्जेक्ट जो इवोल्यूशन ऑफ बॉडी, इवोल्यूशन मतलब क्रमागत उन्नति, जो बॉडी की जो किस प्रकार से उद्भव हुआ है, हमारे मानव जीवन की उत्पत्ति या सृष्टि की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है, इसके बारे में हम चर्चा क्रम से करने वाले हैं, क्योंकि सांख्य दर्शन के अकॉर्डिंग इसी को कहा गया है विकासवाद। इस सबको जानने से पहले सबसे पहले जिसके बारे में चर्चा करने वाले हैं वो है आपका दर्शन। भारतीय दर्शन का आरंभ वेदों से हुआ है, क्योंकि पूरे सृष्टि के प्रारंभ में वेद को ही प्रमुखता से माना गया है। वेद चार वेद हैं, आप सबको ज्ञात है इसके बारे में, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। वेद भारतीय धर्म, दर्शन और संस्कृति, साहित्य आदि सभी के मूल स्रोत है। दर्शन उस विद्या का नाम है जो सत्य एवं ज्ञान की खोज कराता है। जो सत्य और ज्ञान का खोज ही नहीं बल्कि बोध कराने में भी सहयोग होता है। व्यापक अर्थ में यदि देखा जाए तो तर्कपूर्ण, विधिपूर्वक एवं क्रमबद्ध विचार की कला को दर्शन कहा गया है। तो दर्शन का अर्थ व्यापक है और दर्शन का पहला शब्द का जो प्रयोग हमारे वैशेषिक दर्शन में किया गया है। दर्शन के शब्दों के बारे में थोड़े से चर्चा कर ले। दर्शन शब्द पाणिनि व्याकरण के अनुसार दृशिर प्रेक्षण धातु से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है दृष्टि या देखना। जिसके द्वारा देखा जाए या जिसमें देखा जाए वो दर्शन है। अर्थात देखने के विशेष दृष्टिकोण को दर्शन कहा गया है। दृश्यते अनेन इति दर्शनम, जिसके द्वारा देखा जाए, विशेष दृष्टिकोण से देखा जाए, वह दर्शन है। दृश्यते यथार्थ त्वमनेनेति दर्शनम, जिसके द्वारा जीवन के स्वरूप को शाश्वत शक्ति की दृष्टि से देखा जाए, विभिन्न जिज्ञासाओं का समाधान किया जाए, उसे दर्शन कहा गया है। दर्शन हमारी भारतीय संस्कृति का मूल है ये, जहां से सारे सारे धर्म संप्रदाय कई प्रकार के अलग अलग धाराओं में प्रवाहित हुई है। इसका मूल हमारा ये दर्शन है। षड दर्शनों में सांख्य दर्शन को आस्तिक दर्शन के रूप में स्वीकार किया गया है। ये ईश्वर के स्वरूप को स्पष्ट रूप से तो नहीं, लेकिन उसे प्रच्छन्न रूप में स्वीकार करता है, किंतु वेद के अस्तित्व को मानता है, इसलिए इसे हम नास्तिक दर्शन के अंतर्गत रखते हैं। सांख्य दर्शन के रचयिता महर्षि कपिल है। इसी दर्शन में सर्वप्रथम तत्वों की परिगणन या गिनती की गई है, जिसके द्वारा, जिसके ज्ञान से हमें मोक्ष की प्राप्ति होती है। प्राचीन काल में देखिए गणना जो चर्चा की गई है, ये एक परिगणन संख्या जिसे तत्वों की उत्पत्ति हुई है। ऐसा नहीं साइंटिफिक तकनीक से step by step Maharshi Kapil जो है तत्वों की गणना की बात करते हैं, और उस तत्वों से हमारे शरीर की सारे जितने ज्ञानेंद्रियां, कर्मेंद्रियां, सब कुछ उसी से उत्पन्न होता हुआ चला जाता है। गिनती को कहते हैं संख्या, तथा संख्या की प्रधानता रहने के कारण इसे सांख्य दर्शन कहा गया है।
क्योंकि 25 तत्वों की चर्चा की गई इसमें, और ये 25 तत्वों की उत्पत्ति क्रमशः सीक्वेंस किस प्रकार होता है इसके बारे में हम लोग विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। सांख्य का शाब्दिक अर्थ है संख्या संबंधी विश्लेषण, संख्याओं का विश्लेषण है। ये तो एक शाब्दिक अर्थ होगा। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण और इसका जो सुंदरतम जो अर्थ है उसे कहा है सम्यक ज्ञान। संख्या मतलब है सम्यक विवेकपूर्ण ज्ञान। प्रकृति और पुरुष के विषय में अज्ञान होने के कारण यह संसार बनता है। अज्ञानता मतलब वो दोनों का आपस में मिलन हो जाता है। वो जानता है कि संसारिक बंधन है जो मुक्ति में बाधक है, और जब हम प्रकृति और पुरुष के विवेक ज्ञान हो जाता है तब मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। अर्थात सांख्य दर्शन में जो योग की परिभाषा दी है, यह सामान्य क्रम में हम लोग योग की परिभाषा कहते हैं, आत्मा और परमात्मा का मिलन कहते हैं, लेकिन यहाँ पे योग की परिभाषा is different, अलग है। कैसे अलग है इसमें? इसमें जो योग की परिभाषा जो दी गई है, पुं प्रकृतिर संयोग वियोग वियोग योग इति विधीयते। पुरुष और प्रकृति के संयोग का वियोग को उन्होंने योग की उपाधि दी गई है। योग वही है जब पुरुष और प्रकृति के स्वरूप का सम्यक ज्ञान हो जाए, दोनों के अलग अलग अस्तित्व का ज्ञान हो जाए। भगवत गीता में सम्यक ज्ञान कहा गया है, सांख्य को सम्यक ज्ञान। ऐसा ते विहता सांख्ये बुद्धिर्योगो त्वमी शृणु। कहता है जब बुद्धि अर्थात सम्यक ज्ञान ठीक ठीक हो जाता है तो व्यक्ति को जीवन में उसे मुक्ति और मोक्ष की प्राप्ति होती है। वैसे प्रसिद्ध सांख्याचार्यों के बारे में चर्चा यदि करें तो महर्षि कपिल उन्होंने तत्व समास, सांख्य सूत्र इन्हें चर्चा की है। महर्षि कपिल ने जो सांख्य सूत्र चर्चा की है उसमें 6 अध्याय और 537 सूत्रों की चर्चा है। पंचशिखाचार्य ने षष्ठी तंत्र की चर्चा की है और आचार्य बिंदवासी ने रुद्रिल, इन्होंने इसी के अलग अलग सांख्य पे लिखा गया अलग अलग टीका, उन्हें अलग अलग वृत्तियों के बारे में भाष्य की जो चर्चा की गई है उनका नाम आपके लिए महत्वपूर्ण है, आपको याद रखनी चाहिए। ये आपके अलग अलग परीक्षाओं में अलग अलग तरह से पूछा जाता है। इसमें से महत्वपूर्ण जो ईश्वर कृष्ण जी का जो सांख्य कारिका है ये ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है और इसी के बारे में लोग ज़्यादा चर्चा करते हैं। आचार्य माठर ने माठर वृत्ति की रचना की है सांख्य दर्शन पे, सांख्य सूत्रों पे। सांख्य गौड़पाद ने गौड़पाद भाष्य, वाचस्पति मिश्र ने तत्व सांख्य तत्व कौमुदी और अनिरुद्ध ने अनिरुद्ध वृत्ति और विज्ञान भिक्षु ने सांख्य प्रवचन भाष्य की रचना इसी सांख्य दर्शन के ऊपर किया है। अब चर्चा करते हैं सांख्य की तत्व मीमांसा, जो कि हमारे विषय महत्वपूर्ण है तत्व मीमांसा का। हम ज्ञान मीमांसा के बारे में बात करें सबसे पहले तत्व मीमांसा, इसमें कुल 25 तत्वों की चर्चा की गई है। ये 25 तत्व कौन कौन से, क्या है, कैसे हैं, किस प्रकार बनते हैं, इसकी सीक्वेंस स्टेप बाय स्टेप हम लोग चर्चा करेंगे। इसमें दिया गया है मूल प्रकृतिर विकृतिर महताध्य प्रकृति विकृतियः शब्दाः षोडकस्तु विकारो न प्रकृति न विकृति पुरुषा।
इसकी हम चर्चा करने वाले हैं। सांख्य कारिका के तीसरे नंबर सूत्र में सांख्य सम्मत 25 तत्वों का जो वर्गीकरण किया है ये इस प्रकार है।
सम्मत
इस जो मूल जो सूत्र है, इस सूत्र की व्याख्या मैं यहाँ पे जो एक क्रम में दिया है, इसमें प्रकृति है, इसमें कहा है मूल प्रकृति। प्रकृति प्रधान अव्यक्त प्रकृति केवल एक ही है, जो इस सृष्टि के कहते हैं कि तो पहला तत्व के रूप में, प्रथम तत्व के रूप में जो स्वीकार किया गया है वो हमारी प्रकृति है। विकृति, विकृति क्या है? प्रकृति के जो विकृति बनती है, अर्थात जब पुरुष और प्रकृति का जब संयोग होता है, जो उत्पन्न होने वाला होता है वो है विकृति। उस विकृतियों में है पांच ज्ञानेंद्रियां, पंच कर्मेंद्रियां, मन और पंच महाभूत। यह विकृति है। ये विकृत रूप में हमारे सामने अलग अलग रूप में जो सृष्टि में हम लोग देखते हैं, ये प्रकृति नहीं, प्रकृति की विकृति है। जितने भी पेड़ पौधे, वृक्ष, वनस्पतियां सामान्य क्रम में अगर प्रकृति की बात करें, प्रकृति तो अव्यक्त है, सूक्ष्म है, जो सृष्टि में सूक्ष्म रूप में विद्यमान है। वैसे अष्ट प्रकृति के बारे में चर्चा करते हैं, कभी और मौका मिले तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और प्रकृति विकृति, प्रकृति भी है और विकृति भी है, इसमें हमारा Mahat tatva है। Mahat मतलब हमारे बुद्धि और Ahankar और तन्मात्रा, ये अति सूक्ष्म है। ये प्रकृति भी है, प्रकृति कुछ गुण महत्वपूर्ण गुण इसमें होते हैं और ये विकृति के गुण भी समाहित होते हैं, इसलिए प्रकृति विकृति कहा गया। ये साथ है, ना प्रकृति ना विकृति, वो एक ही है, वो है पुरुष। पुरुष है तो पुरुष कैसा है? प्रधान है, वो अव्यक्त है, वो व्यक्त तो होता है लेकिन ये अपने आप में कहा है सूक्ष्म भी है। वे किसी से संश्लिष्ट नहीं होते, वे अलग है। ये हमारे पुरुष की बात कही गई है। सांख्य के अनुसार जगत का विकास प्रकृति से होता है, प्रकृति से प्रारंभ होता है, जो कि सांख्य के द्वैतवाद में पुरुष के अतिरिक्त अन्य सत्ता है। पुरुष और प्रकृति, वैसे पुरुष जो है एक 25वां तत्व के रूप में स्वीकार किया गया, लेकिन मूल तत्व हमारे पास प्रकृति है। और द्वैतवाद का मतलब होता है दो है, एक पुरुष और दूसरा है प्रकृति। सांख्य में सृष्टि चक्र या फिर विकासवाद के नाम से जाना गया है, जो सांख्य सृष्टि चक्र कहते हैं। इसमें प्रकृति है और पुरुष है। प्रकृति और पुरुष का जब संयोग होता है, उस संयोग अर्थात कहा जाए प्रकृति सतत परिणामी है, वह परिणाम को उत्पन्न करने वाली है, किंतु इसकी साम्यावस्था में सतत स्वरूप परिणाम होता है। साम्यावस्था मतलब प्रकृति अपने वास्तविक स्वरूप में होता है, मूल स्वरूप में होता है, तो स्वरूप परिणाम होता है। और जब वो अपने वास्तविक स्वरूप में नहीं होता, जब पुरुष से मिल जाते हैं तो विरूप परिणाम होता है, अर्थात विकृति उत्पन्न होती है।
कहा गया सत्व रजस तमो गुणानाम साम्यावस्था मूल प्रकृति। सांख्य कारिका में जो बात कही गई है, ये कहते हैं सत्व गुण की क्रिया प्रतिक्रिया जो होती है, सत्व रज तम, इन तीनों गुणों की साम्यावस्था जिसे स्वरूप अवस्था कहा गया है, ये जब होते हैं तो प्रकृति अपने मूल प्रकृति में विद्यमान होती है। जब इसमें किसी में एक या ज्यादा कम ज्यादा इम्बैलेंस हो जाती है, सत्व की अधिकता या रज की अधिकता या तम की अधिकता हो जाए, तो समझिए कि यहाँ पर इम्बैलेंस होता है तो विकृतियां उत्पन्न होती है, और जब बैलेंस होता है तो सृष्टि का क्रम जो है मूल प्रकृति अपना क्या है वास्तविक स्वरूप में होता है, दिखाई नहीं पड़ता। सत्व गुण की क्रिया प्रतिक्रिया सत्व गुण में, रजस की रजगुण में, तम के तमोगुण में होता है। कब होता है ये? ये तब होता है जब स्वरूप परिणाम होता है, मूल अपने विशेष प्रकृति में होता है। कहा गया है प्रकृष्ट वाचकः प्रश्चः कृति च सृष्टिवाचकः सृष्टौ प्रकृष्टा या देवी प्रकृति सा परिकृत। देवी भागवत के नवम स्कंद के दूसरे के 5 और 6 नंबर में श्लोक में कहा गया है कि प्रकृति में प्रकृष्ट सत्व गुण की प्रतीति के लिए प्र शब्द का प्रतीक किया गया। बहुत ही मार्मिक और सुंदर इसकी व्याख्या प्रकृति की गई है। जो सत्व का प्रतीक है वो प्र है। क्री शब्द रजस का द्योतक है और ती जो है तमस का सूचित करने वाला है। अंततः तीनों तत्वों की साम्यावस्था, तीनों जब संतुलित अवस्था में होते हैं तो देवी भागवत में इसको प्रकृति की बात कही गई है। प्रकृति को मूल देवी की बात कही गई है। ये अष्टधा प्रकृति व अष्टदेवियां हैं जिसके बारे में चर्चा विस्तार से हमारे धर्म ग्रंथों में बात करते हैं। तो प्रकृति के बारे हम लोग चर्चा करें, ये हमारी अष्ट प्रकृति है। यह साम्यावस्था तब भंग होती है जब पुरुष के संयोग या सन्निधि के कारण प्रकृति के गुण क्षोभ पैदा होता है। गुण क्षोभ पैदा का अर्थ तात्पर्य है किसी एक तत्व की अधिकता या किसी तत्व की कमी, और विरूप परिणाम आरंभ होता है। विरूप मतलब विकृत स्वरूप प्रारंभ होता है, अलग अलग तत्वों की उत्पत्ति हो जाती है जिसमें अलग अलग Mahat है, Ahankar है, ज्ञानेंद्रिया, कर्मेंद्रिया, बहुत सारे स्वरूप पैदा होते हैं। यह वैमनस्य अवस्था है, वैषम्यावस्था है जिसमें तीनों गुण एक दूसरे से क्रिया प्रतिक्रिया करते हैं, आपस में एक दूसरे से इंटरेक्शन होता है और गुणों के विभिन्न संयोजन के माध्यम से ही जगत का विकास होता है। सृष्टि का क्रम तब चालू प्रारंभ होता है। तो सृष्टि का क्रम उत्पन्न होने के लिए क्या चाहिए? विरूप परिणाम चाहिए। और स्वरूप परिणाम से सृष्टि कैसा होता है? शून्य होता है, सूक्ष्म होता है। तो इस सूक्ष्म प्रकृति का विकास किस प्रकार होता है, इसके बारे हम लोग चर्चा करने वाले हैं। हमारे सामने एक प्रश्न उठता है कि पुरुष और प्रकृति में प्रकृति में संयोग क्यों और किस प्रकार होता है? क्योंकि पुरुष स्वभावतः शुद्ध चेतन है और जबकि प्रकृति अचेतन है। मतलब दोनों बिल्कुल अपोजिट है, चेतन है और अचेतन है, लेकिन इन दोनों में संयोग होता क्यों है? सांख्य का उत्तर है कि पुरुष और प्रकृति दोनों को एक दूसरे की आवश्यकता होती है। कहा गया ना, आवश्यकता आविष्कार की जननी है। अब आवश्यकता प्रश्न है कि होता ही क्यों आवश्यकता है? पुरुष चेतन है किंतु निष्क्रिय है, ध्यान रखिएगा, जबकि प्रकृति अचेतन है किंतु सक्रिय है। वे सृष्टि को उत्पन्न करने के लिए तत्पर होते हैं। दोनों अपना उद्देश्य तभी पूरा कर सकते हैं जब एक दूसरे की सहायता करें। सक्रिय और निष्क्रिय। प्रकृति और पुरुष खुद को प्रदर्शित करना है, प्रकृति पुरुष के सामने खुद प्रदर्शित करना चाहती है क्योंकि वह विषय ज्ञेय और भोग्य है। तो भोग्य के रूप में है तो वो सामने प्रदर्शित होना चाहती है, वे अपने सृष्टि की रचना करना चाहती है। और पुरुष के लिए कैवल्य हेतु आवश्यक है कि वह प्रकृति और उसके विकारों से अपनी भिन्नता को समझे, क्योंकि पुरुष जब प्रकृति सृष्टि में जन्म लेता है, ये आत्मा, पुरुष मीन्स आत्मा, तो खुद को ही क्या करता है, शरीर मान लेता है। तो मोक्ष के लिए आवश्यक है आपको स्वीकार करने का अयम आत्मा ब्रह्म, मैं ब्रह्म का स्वरूप हूं, मैं ये प्रकृति में बना हुआ माया में बंधा हुआ कोई तत्व नहीं हूं। जब इस प्रकार से व्यक्ति को पूर्ण भान होता है तो व्यक्ति को मुक्ति मिल पाता है। वैसे एक पुरुष और प्रकृति दोनों की जो चर्चा हम लोग कर रहे हैं, ये दोनों वैसे ही हैं जैसे आपने कभी कहानी सुन रखा होगा कि एक अंधे और एक लंगड़े का। एक अंधा और लंगड़ा की कहानी ऐसा है कि वो कहीं यात्रा में जा रहे थे, जंगल, घने जंगल तक, घने जंगल पार करने के लिए उन्हें सोचा कि अब पार कैसे किया जाए, अंधा व्यक्ति देख नहीं सकता, लंगड़ा व्यक्ति चल नहीं सकता। और दोनों में अंधे और लंगड़े में चलने के लिए, जाने के लिए, अपनी यात्रा तय करने के लिए आवश्यक किसकी है? आवश्यकता ऐसी कि दोनों में सामंजस्य हो जाए। तो भाई अंधे और लंगड़े में दोनों में एक कंप्रोमाइज हो गया। उनने कहा कि भाई ऐसा है कि चलो ऐसा करो, तुम देख तो नहीं सकते लेकिन चल सकते हो, मैं चल नहीं सकता लेकिन देख सकता हूँ। तो अंधे व्यक्ति ने लंगड़े व्यक्ति को अपने कंधे पे बिठा लिया, और बैठा लिया तो क्या है, दोनों अपने आराम से उस जंगल को, घनघोर जंगल, घने जंगल को आराम से पार कर लिया। इस संसार रूपी जंगल को, इस संसार रूपी इस जीवन को पार करने के लिए ऐसे पुरुष और प्रकृति का, अंधे और लंगड़े की जिस प्रकार की जोड़ी है, इन दोनों की जोड़ियों के सहारे इस सृष्टि क्रम को पार किया जा सकता है। अब सांख्य सृष्टि चक्र में पुरुष प्रकृति और पुरुष प्रकृति संयोग से जो बनने वाला दूसरा महत्वपूर्ण तत्व उसे कहते हैं Mahat कहा गया है। Mahat यानी कि बुद्धि।
अब बुद्धि है क्या, बुद्धि का काम क्या होता है?
है क्या, होता है
प्रकृति के विरूप परिणाम होने के बाद सर्वप्रथम जो विकार उत्पन्न होता है उसे Mahat या बुद्धि कहते हैं।
Mahat
और इसी Mahat बुद्धि में ही एक होता है चित्त हम लोग कहते हैं। यह निर्णय निश्चय करने की शक्ति है।
निर्णय शक्ति है,
बुद्धि से निर्णय और निश्चय करने की शक्ति प्राप्त होती है हमें, तथा अत्यंत सूक्ष्म है। यह बहुत सूक्ष्म है, इसको देख नहीं सकते आप। बुद्धि में अपना प्रकाश नहीं है, किंतु पुरुष के प्रकाश से यह इतना जगमग रहती है कि इसके प्रकाश युक्त होने का भ्रम होता है।
नहीं है, है
आप इसको इस प्रकार समझते हैं कि पूरे अंधेरी रात में यदि आप हो तो अंधेरी रात में अगर एक दीपक या कैंडल आपके हाथ में हो जाए तो उसमें सामर्थ्य नहीं होती पूरे अंधकार को हटा सके, लेकिन उस दीपक में इतनी क्षमता होती है कि पूरी रात आपको रोशनी के माध्यम से आपको रास्ता दिखा सकती है, मार्ग दिखा, जीवन लक्ष्य तक पहुंचा सकते हैं आपको, और स्वर्णिम सूर्योदय का दर्शन करा सकता है।
हो आपको
स्वर्णिम सूर्योदय मतलब आपको मुक्ति और मोक्ष का मार्ग दिखा सकता है। बुद्धि वही है। बुद्धि कहा गया सद्बुद्धि। बुद्धि अच्छी होनी चाहिए। ये भी दो प्रकार के हैं, सुबुद्धि और कुबुद्धि। सद्बुद्धि हो, सन्मार्गामी हो तो जीवन पथ सत्य मार्ग चलता है। तो ये बुद्धि क्या करता है, ये हमारे तर्क वितर्क करने की क्षमता इनके पास है, बुद्धि के पास है। तो सांख्य सृष्टि चक्र में Mahat बुद्धि है। अब बुद्धि में जब भ्रम उत्पन्न होता है तो होता है अहंकार। अहंकार उत्पन्न होता है, इसे हम लोग अहंकार नामते हैं। अहंकार किसे कहते हैं? ये अहंकार है मैं और मेरापन।
मैं मेरापन
और मैं और मेरेपन की जो भाव होता है, मेरा ही है, यह शरीर मेरा है, ये दुनिया, ये अपना घर परिवार सब कुछ, ये जो मैंपन का भाव आता है, ये अहंकार है व्यक्ति का।
ही है, दुनिया कुछ
इस अहंकार से व्यक्ति को दूर होना पड़ता है, उसे बाहर निकलना पड़ता है। अहम से, बुद्धि से अहंकार रूपी अगला विकार जो उत्पन्न होता है, अहंकार मैं और मेरापन का मान है, जो कि बंधन का मूल कारण है।
हमसे का
अहंकार के तीन भेद हैं, सात्विक अहंकार, राजसिक अहंकार और तामसिक अहंकार।
भेद है, अहंकार, अहंकार
इन तीन प्रकार के अहंकार जो होता है वो जीवन को बांधता है, वो मनुष्य को बांधता है, आत्मा को बांध देता है।
है।
और वैसे बांधता है, इसी कारण इसको बंधन होते, इसी कारण इसको रज्जु कहा गया है। इसके बारे में चर्चा हम लोग करते हैं। सांख्य सृष्टि चक्र में जो पुरुष है और पुरुष प्रकृति के मेल से Mahat tatva है, Mahat के बाद अहंकार, और अहंकार में ये तीन तत्व जो आपके सामने दिखाई पड़ रहा है, ये तीन महत्वपूर्ण, जिसे सात्विक, राजसिक और तामसिक कहते हैं, सत्व, रज और तम। ये तीन धागा है और तीन धागे से व्यक्ति के जीवन को बांधता है, और जब बंध जाता है तो यही जीवन फिर मैं और मेरा का चक्र चलता रहता है। अब इन तीनों तत्वों में से इसके बारे में विस्तार से हम चर्चा करने वाले हैं। राजसिक अहंकार सबसे पहले सक्रिय होता है और दोनों में गति प्रदान करता है, दोनों में संतुलन प्रदान करता है। क्योंकि सत्व देखिए, सत्व ऐसा है, सत्व में क्या है, उसमें क्रियाशीलता नहीं है। तमस में क्या है, ये बिल्कुल क्या है, मूढ़ है, मूढ़ता इसके अंदर में है। और रजस में क्रियाशीलता है।
रज ही है दोनों को सक्रिय बनाए रखता है, दोनों में संतुलन बनाए रखता है, इसके लिए महत्वपूर्ण है। अब गुण ट्रेट्स चर्चा करते हैं जिसे अहंकार कहते हैं। अहंकार में गुण है, ये गुण तीन बताया था, सत्व, रज और तम, तीन गुण है। प्रकृति जिन द्रव्यों का समूह है वे संख्या में तीन है। अब तीन जिन द्रव्यों का गुण कहने का मतलब है सत्व, रज और तम, ये तीन गुण जो हमारे सामने हैं। गुण का अर्थ होता है रस्सी या डोरी के बारे में बात करता है। अतः सत्व आदि गुण पुरुष को बांधने वाला है, ये पुरुष को बांधता है। अतः रज्जु के समान इनकी क्रिया होने से ये गुण है, क्योंकि रस्सी भी बांधता है, बांधने में प्रयोग करते हैं, और ये गुण भी मनुष्य जीवन को बांधता है, आत्मा को बांध के रखता है, माया में बांधता है। ये प्रकृति के रूपधायक, स्वरूपधायक अंग रूप है तथा पुरुष को अपने स्वार्थ की सिद्धि में सहायक और उपकारक होते हैं। इस विचार से भी इसकी संज्ञा गुण है। अगर पुरुष अपने स्वरूप को प्राप्त करने के लिए इन गुण से सत्व गुण की वृद्धि करना पड़ता है और अंतिम में जाकर इन तीन गुणों से व्यक्ति को मुक्त होना पड़ता है। इसलिए भी गुण है, गुण दिखाता है व्यक्ति के व्यक्तित्व को। यदि हमारे जीवन में अगर सात्विक गुण का दिखता है तो उसकी क्वालिटी कैसी होगी, अगर व्यक्ति राजसिक है तो उसकी गुण की क्रियाशीलता कैसी होगी, इसके बारे में एक एक तत्वों की हम गुण धर्म के बारे में चर्चा करते हैं, ये क्या और कैसे होते हैं। प्रकृति का संपूर्ण गुणात्मक व्यापार जो अपनी सूक्ष्मता तथा विविधता में अंततः जटिल है, बहुत जटिल है ये।
में
गुण की इन सर्वसाधारण अवस्थाओं सत्व, रज और तम के सांचे में ढ़ला हुआ जो दृष्टिगोचर होता है, ये तीन गुण सर्वत्र उपस्थित होते हैं, सभी जगह।
सत रज हुआ
ये सृष्टि में जहां भी आपकी दृष्टि जाता है वहां सब जगह क्या है, ये तीनों गुण दिखाई पड़ता है।
ये
परस्पर ओतप्रोत तथा प्रायः अविच्छेद्य है, इसे नष्ट नहीं कर सके, इसे रूपांतरित किया जा सकता है।
इसे
जगत के प्रत्येक पदार्थ में तीनों गुण सर्वथा विद्यमान रहते हैं।
गुण
तीनों विद्यमान किसी किसी रूप में होता है, बदलता रहता है। उदाहरण के लिए इसको ऐसे हम समझ सकते हैं, एक पेड़ में एक आम गिरता है, पेड़ से एक आम गिरता है जिसे पाने के लिए दो लड़के दौड़ पड़ते हैं।
पेड़ में दो के
आम पाने वाले को तो आनंद प्राप्त होता है, परंतु ना पाने वालों को दुख प्राप्त होता है। जहां आनंद है वो सत्व है और जहां दुख है वो है आपका रजोगुण है।
है।
और इसे देखने वाले एक तीसरे लड़के को केवल उदासीनता होती है। ये उदासीनता ही तमोगुण है, जो उदासीन बने हुए थे। अब देखिए, आम एक है, तीन व्यक्ति है, अवस्था एक ही है, एक ही समय है, टाइम स्पेस एक ही है, लेकिन तीनों गुण एक साथ विद्यमान है। केवल उनके क्रिया कार्य व्यापार की वजह से उसके गुण धर्म कैसे हैं, अलग अलग दिखाई पड़ता है। एक ही आम में तीनों व्यक्तियों में ये तीन प्रकार की प्रतिक्रिया की है।
प्रीत्य प्रीति विषात्मकः प्रकाश वृत्तिर्नियमार्थता, ये अर्थात ये सत्वगुण, तमोगुण और रजोगुण क्रमशः सुख, दुख और मोह स्वभाव वाले हैं। सुख देने वाला सत्वगुण है, दुख देने वाला रजोगुण है और मोह पैदा करने वाला केवल क्या है, तमोगुण है। साथ ही साथ प्रकाशक, प्रवर्धक और नियामक है। प्रकाशक मतलब प्रकाश देने वाला, नियामक प्रवर्तक मतलब परिवर्तनशील बदलता रहता है, नियामक मतलब विनाश, नष्ट होने वाला है। तो कुल मिलाकर ये प्रकृति के तीन महत्वपूर्ण तत्व हमारे सामने हैं। सबसे पहला जो तत्व हमारे सामने जो आपके पास है वो सत्वगुण है। सत्वगुण का स्वरूप कैसा है इसके बारे में सांख्य कारिका में बात कही गई है। सत्वगुण लघु हल्का प्रकाशक है, सुख लक्षणत्वात्, सुखवर्धक तथा इष्ट और आनंद देने वाला सत्वगुण है, ऐसे सांख्य कारिका में बात कही गई है। सत्वम विशुद्ध जलत्व तथापि, विवेक चूड़ामणि में आचार्य शंकर ने बात कही, कहते हैं सत्वगुण विशुद्ध, सत्वगुण जल की भांति स्वच्छ और निर्मल है। यह गुण जहां भी रहता है वहां हल्की चीजें ऊपर उठती है। आग की ज्वाला और भाप की गति को ऊपर उठाने वाली ये सत्वगुण है। यह सत्वगुण के कारण ही ज्ञान विषय को प्रकाशित करती है और इंद्रियां अपने स्वरूप आदि विषयों को ग्रहण करती हैं। सत्व के कारण, ये सत्व के कारण सारे चीज प्रक्रियाएं प्रतिक्रियाएं होती रहती हैं। आप देखते हैं जब साधक व्यक्ति अपने साधना की पराकाष्ठा में पहुंच जाती है तो कहते हैं साधक भी अपने शरीर से ऊपर उठने लगता है। पहले तो हमारे प्राण ऊपर, अपान से प्राण ऊपर में उठकर मिलने लगती है, अपान और प्राण, और उसके बाद कहते हैं साधक का शरीर भी हल्का हो जाता है। हल्का कब होता है? जब सत्व की अधिकता होती है, सत्व हल्का होता है। इसी तरह सब प्रकार के आनंद, हर्ष, सुख, संतोष आदि मन में सत्व भावना होने से ही उत्पन्न होता है। जो कोई भी कहीं यदि प्रेरित करता है, जो सत्व की गुण होता है, तो वहां सरलता, कोमलता, सत्यता, शौच, लज्जा, बुद्धि, क्षमा, दया, ज्ञान इत्यादि सत्व गुण के कार्य देखे जाते हैं। जहां सत्व गुण हो वहां ये सबको जानना चाहिए। हर्ष भी है, आनंद भी है, सुख भी है, संतोष भी है, क्योंकि ये सत्व के सारे सारे गुणधर्म हैं। इन गुणधर्मों को हमें जानना होगा। दूसरा है रजोगुण। रजोगुण का स्वरूप कैसा हो सकता है? सत्वगुण तो सुख है, संतोष देने वाले हैं। कहा गया है रजः क्रियात्मिका, क्रियात्मिका क्रियात्मक है, रजोगुण क्रिया प्रवर्धक है, ऐसे विवेक चूड़ामणि में आचार्य शंकर ने बात कही है।
इसमें जो उपष्टकम चलम च रजः सांख्य कारिका में बात कही गई है, वह स्वयं चंचल होता है और दूसरों को भी चंचल बनाता है। सत्व तथा तम दोनों निष्क्रिय है, दोनों में क्रियाशीलता नहीं है, उनमें गति प्रदान करने का काम रजोगुण ही करता है। इस हेतु रजोगुण को उपष्टक माना गया है। उपष्टक दोनों को ही क्या है, संतुलित करने वाला, बैलेंस करने वाला, क्रियाशील करने वाला, ऐसा माना गया है। रज के ही होने से इंद्रियां अपने विवेक, अपने विषय की ओर दौड़ती है तथा मन चंचल हो उठता है। यह दुखात्मक होता है। रजोगुण क्या है, उसकी क्वालिटी दुख उत्पन्न करता है। इसलिए रजोगुण की प्रधानता होने पर वस्तु नितांत दुख ही पैदा करती है। यहाँ सुख की कल्पना नहीं की जा सकती और जहाँ दुख है वो समझिए कि वो रजोगुण का ही स्वरूप माना जा सकता है। जो कोई कहीं भी यदि अप्रतीति अप्रीति होती है, जहाँ प्रीति है वो तो आपका सत्वगुण, लेकिन जहाँ अप्रीति होती है वहां पे द्वेष, द्रोह, निंदा, उत्कंठा, वध इत्यादि देखे जाते हैं। इसे रजोगुण समझना चाहिए। सांख्य कारिका में जो बात कही गई है, ये इसकी मूल गुण कहे गए हैं रजोगुण का। तो ये रजोगुण हमें कैसा है, बांधने वाला है, दुखदायक है, कष्ट देने वाला है। तो इन कष्टदायक कष्ट से बचने के लिए हमें जो प्रक्रियाएं हो सकती है वो मुक्ति के लिए करना चाहिए। तीसरा गुण महत्वपूर्ण है, वो है तमोगुण। तमोगुण का स्वरूप कैसे है? कहे तमोगुण विषादात्मक है, विषाद पैदा करने वाला है, क्योंकि तमोगुण मोह धर्म वाला है। जो कोई भी कहीं यदि मोह को प्राप्त करता है तो वहां अज्ञान, आलस, भय, अकर्मण्यता, विषाद, स्वप्न इत्यादि देखे जाते हैं। इसे तमोगुण समझना चाहिए। ये इसमें जड़ता होती है, मूल कहा जाए जड़ प्रधान है, इसमें जड़ होता है। तो जड़ से मुक्ति कहा गया है गुरु वर्णकमेव तमः। इसका मतलब होता है तमोगुण गुरु भारी तथा रोकने वाला होता है, हर चीज को रोकता है। अगर शरीर भारी है तो व्यक्ति काम करने में रुकता है, वो चल ही नहीं पाता। तो तमोगुण प्रधान व्यक्ति कैसा, गुरु मतलब भारी होता है, वजनदार होता है, रोकने वाला होता है, अवरोध पैदा करता है। यह गुण सत्वगुण का विरोधी गुण होता है। यह रजोगुण वृत्ति को रोकता है। इसके अभाव में रजोगुण सदा चलायमान रहता है। जब तमोगुण की वृद्धि होती है तो रजोगुण में स्थिरता आने लग जाती है और आगे बढ़ता ही जाता है, यही उसे रोकता है। रोकता कौन है? तमोगुण। सत्वगुण को रोकता है, आपका रजोगुण को रोकता है। तो रोकने वाला जो है हमारे पास वो है तमोगुण है। तो विषाद पैदा करने वाला, आलस्य पैदा करने वाला, मूर्ता पैदा करने वाला, ये सारे के सारे जो है ये हमारे तमोगुण को ही माना गया है।
विवेक चूड़ामणि में कहा गया है अज्ञान मालस जड़त्व निद्रा प्रमादम मूढ़स्त्व मुखातस तमोगुण। अज्ञान, आलस्य, जड़ता, निद्रा, प्रमाद, मूढ़ता आदि तमोगुण के धर्म कहे गए हैं। गति को रोककर यह प्रमाद, निद्रा तथा तंद्रा को पैदा करने वाला है तमोगुण। ऐसे विवेक चूड़ामणि में आचार्य शंकर ने बात कही है। इन तीनों गुणों का रंग तीन तरह के होते हैं। ये इस गुण है तो गुणों के भी तीन रंग कहे गए हैं। या तीन रंग कौन कौन से हो सकता है? सत्व का रंग उजला, उजला मतलब कह सकते हैं इसे हम सफेद रूप में कह सकते हैं। रज, रज मतलब होता है लाल, ये रक्त वर्ण है क्योंकि क्रियाशीलता इसके पास है। तम का रंग काला होता है क्योंकि तमोगुण है, ये मूढ़ता का प्रतीक है, इसलिए इसका रंग काला कहा गया है। ये तीन रंग है और ये तीनों रंगों की क्रिया व्यापार संसार में गतिशील चलता रहता है। ये तीनों गुण आपस में कार्य कैसे करते हैं, जैसे कार्य कैसा होता है, किस स्वरूप में होता है? कहते हैं कि जैसे दीपक, बाती और तेल आपस में मिलकर प्रकाश फैलाते हैं। मित्रों, आपको ये सोच जानना पड़ेगा कि तीनों का गुणधर्म अलग अलग है। दीपक मिट्टी का एक पात्र है, बाती जो रुई जो बना हुआ है कपास का है, और तेल जो है अलग से ज्वलनशील तत्व है। अगर आग है तो अग्नि अगर लगा दिया जाए तो तीनों का अलग अलग अस्तित्व होता है। दीपक का अस्तित्व बना रहता है, बाती जल के 2 सेकंड नष्ट हो जाएगी और तेल में क्या है वो फैलकर कुछ भी हो सकता है। लेकिन तीनों संयुक्त अवस्था में, संतुलित अवस्था में जब मिलकर कार्य करते हैं तो प्रकाश फैलाने वाला होता है, अंधकार को नष्ट करने वाला होता है। ठीक वैसे ही आयुर्वेद में देख लीजिए, वात, पित्त और कफ, ये तीनों परस्पर विरोधी है, पर ये तीनों मिलकर शरीर को धारण, पोषण और स्थापन कार्य करता है। तीनों का गुण अलग अलग, वैसे ही सत्व, रज और तम तीनों के गुणधर्म भी अलग अलग है। लेकिन ये तीनों आपस में मिलकर क्या करते हैं, अपने अपने स्व स्व कार्य करते रहते हैं, अपने स्वधर्म का पालन करते रहते हैं, स्वधर्म को निभाते रहते हैं। स्वधर्म क्या है? अपना स्वधर्म जो मुक्ति है, मोक्ष है, क्योंकि योग का अंतिम पराकाष्ठा मुक्ति और मोक्ष है। दीप प्रदीप वच्चर्थतो वृत्ति, सांख्य कार्यक्रम ऐसा कहा गया है। जैसे दीपक, बाती और तेल आपस में मिल करके प्रकाश फैलाते हैं, वैसे ये सारे के सारे आपस में मिलकर रज तम, सत्व रज और तम मिल करके शरीर का क्रम, सृष्टि का क्रम को चलाता है। और कहीं ज्यादा व्यतिरेक हो जाता है ये सत्व रज तम। और सत्व रज तम को देखा जाए, आगे इसमें चर्चा करेंगे कि बिंदुओं के बारे में अलग अलग तत्वों से मिलकर बनता है।
कैसे बनते हैं इसकी विस्तार चर्चा हम अगले सूत्रों में चर्चा करेंगे। आज हम इसी Trigun के बारे में बताएं आपको, Mahat बुद्धि प्रकृति, Mahat बुद्धि अहंकार, ये सारे जो उत्पन्न होते हैं ये सीक्वेंस स्टेप बाय स्टेप एक एक करके उत्पन्न होता है। और ये अहंकार जो तीन प्रकार के बताए हैं, यही बंधन का मूल कारण है। अहंकार बांधता है, दुनिया को बांधता है, सृष्टि क्रम है, इसमें सृष्टि क्रम उसी बंधन से चलता रहता है। और जब मुक्ति की आवश्यकता होती, मोक्ष की आवश्यकता होती है, तो पुरुष को इसका विवेक ज्ञान की आवश्यकता होती है। और विवेक ज्ञान जब प्राप्त होता है तो व्यक्ति मुक्ति और मोक्ष को प्राप्त करता है। और मुक्ति और मोक्ष प्राप्त करना हमारे जीवन का अंतिम लक्ष्य है। मित्रों, अगले जो आपके वीडियो में हम चर्चा करेंगे, इसे अगले क्रम में बात करेंगे। इसमें प्रत्येक तत्वों की भी जितने भी उसके विकृति है, उसके विरूप परिणाम है, विरूप परिणाम की चर्चा करेंगे। हम इसमें महत्वपूर्ण हमारे बुद्धि है, बुद्धि के बाद चित्त होते हैं। चित्त का हम पूरे एक वीडियो आपको क्रम बनाकर दिखाएंगे कि चित्त होता क्या है, चित्त का कार्य क्या है। और अभी प्रकृति पुरुष के पश्चात इसमें जो चर्चा की अहंकार, और उसमें पंच महाभूत और पंच तन्मात्राओं के बारे में चर्चा करेंगे। स्टेप बाय स्टेप अलग अलग 3-4 वीडियो आपके सामने हम प्रस्तुत करेंगे। तो आज आप लोगों ने ध्यान से सुना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप अगले वीडियो देखते रहिएगा। तब तक के लिए हम आपसे विदा चाहते हैं। नमस्कार।